देश के पहले प्रधान मंत्री जिन्ना को बना दिया गया होता तो भारत का बटवारा ही नहीं होता जिन्ना को देश का प्रधान मंत्री ही लोग बना दिये होते इस बात को अडवानी जी के विचार को पढ़िए अटल जी के विचार को पढ़िए जो समदेश के सुभचिंतें खे उनके विचार को पढ़िये वो क्यों उनकी तारीब करते थे वो लोग उनकी तारीब क्यों करते थे आप लोग महंगाई पे क्यों नहीं पूछते हो आप नहीं हम पूछ रहें आपसे जिन्ना से महंगाई कम हो जाएगी भारती जनता पार्टी में खाली भारती जनता पार्टी में अगर मुसल्मान हटा दीजे भारत पाकिस्तान हटा दीजे इंदू मुसल्मान हटा दीजिए, मंदिर मस्जिद हटा दीजिए, तो भाटी जनता पाटी के जबान बंद हो जाती है, वही भासा है आप लोग बोलना सुरू किये हो, आप लोग देखो महंगाई के विशह में, आप अपनी सुरक्षा पत्रकार आयोक के विशह में क्यों न परचा करते हैं, इसको आप इस समय किस नजरिये से देख रहे हैं, कि उप चुनाव में जनता ने इनको सिकस दिया है, और पचास रुप्या पेटोल और चालिस रुप्या डीजल बिचवाना है, तो उतर पदे से सरकार को बिदाई कर दीजिए, और चुनाव बितते ही पे अपिस खुली है, उस पे लिखा हुआ है कि दलाल, है नहीं, वो अभी बच्चा है, अभी राजनी सीख रहा है, और बच्चा को भेट हो गई है बाप से, ठीक है, भेट हो गई है बाप से, शुपाल यादों काभी बेताब लग रहे हैं, अकलिशादों से कह रहे हैं कि प्रयास कर रहे थे, आज भी हमारी कोशिस हो रही है कि उनको एक साथ लाकर के प्रदेश में हम लोग पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने के फिराक में हम लोग पढ़े हैं, कोशिस हो रही है, जो लोग भारती जनता पार्टी को हराना चाहते हैं, वो सव सीट का सपना छोड कर दें, वो दस सीट पे लड़के दस जीत लें, सव लड़के को न जीते हैं, उसे क्या मतलब है, तो कम सीट पे आप लोग आ करके लड़िये, कोई दिक्कत नहीं, योगी अधिद्ना जी को करायना वा सामली की यादा कि वहां से जो पलायन करके लोटे लोग है, उनको जा करती है, अब यह मायवती जी बता सकती है, हम अपनी पार्टी के विसे में हमको पूछिए, हमसे घडबंधन के विसे में पूछिए, नीतियों कि तो हम बताएंगे, कानपूर में आज लोकल ट्रेन का ट्रैलन भी है, यह सब काम जो है, पिछली सरकारों का इस अब खाली उ सुन होने वाला है, अभी मैं पर सुन और सुफदर से आ रहा था तो अभी तो आधा कम में बाकी है, ना सर्विस लें बनी सड़क बनी है, ना कहीं बरिकेटिंग वाला जो खमा लगा है, ना कहीं कुछ है, जुटना खाली जारु भारु लगा करके सुद्धन करके चले जा ना फिर नाने के पन रहा है, शाल का परबास होई जाता हूं,